स्टूडेंट्स, आप सभी की इतने ज्यादा कमेंट आ रहे थे कि भैया जो भी चीज आप बता रहे हो वही चीज पेपर में आ रहा है, तो ऐसे ही एक साइंस का पेपर लिया हो, एक विज्ञान का पेपर लिया हो, जो कि हमारा पेपर है उनतीस फरवरी को। तो मैं ये कहता हूँ उनतीस फरवरी को जो आपका पेपर है, आपका कोड देख सकते हो, मैं ला चुका हूँ, बिल्कुल ही वायरल पेपर आठ सौ चौबीस ई एम कोड का है और दो हजार चौबीस बोर्ड एग्जाम के लिए। अब यहाँ पर देखो, इसका पूरा मैं सॉल्यूशन भी बताऊंगा, इस पेपर को पूरा हल करके पूरा सॉल्व करके भी बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखते रहना, एकदम अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। और उससे पहले बता दूं, वीडियो को आप लोग लाइक जरूर से कर देना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो जो टाइमिंग आपके पास जो समय मिलेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहेगा। समय कितना? तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा। और उसके बाद जो पूर्णांक है, पूर्णांक सत्तर नंबर का होगा। पूर्णांक कितने नंबर का होगा? पूर्णांक होगा सत्तर नंबर का। अब इसके बाद कुछ निर्देश दिए गए, चलो कुछ निर्देश के बारे में यहाँ पर बात करते हैं, कुछ निर्देश को पढ़ लेते हैं। देखो क्या क्या निर्देश हमारे पास दिए गए हैं। सबसे पहला जो निर्देश है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। जो स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट है उसमें आप प्रश्न पत्र पढ़ सकते हो। और यहाँ पर आप देखो शुरू से प्रश्न दो खंडों, खंड आ अथवा बा में विभाजित है, खंड आ और बा में विभाजित है। अब देखो उसके बाद प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है। खंड आ में क्या है? बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओएमआर सीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन का सही विकल्प पर गोले को पूर्ण रूप से काला करना है। और खंड बा में क्या है? वर्णात्मक प्रश्न है। खंड बा में है वर्णात्मक प्रश्न है जो कि लिखने वाले। अब उसके बाद देखो तीसरा नंबर क्या है? तीसरा नंबर है खंड आ में, खंड आ में क्या है? बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु, बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न एक अंक निर्धारित है। देखो ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू के लिए एक अंक आपको दिए जाएंगे। फिर प्रत्येक खंड तीन उपखंडों में विभाजित है, खंड आ ख अथवा हाँ खंड आ ख बा में, ठीक इसमें है। उसके बाद प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके अंक निर्धारित हैं, मतलब जो भी क्वेश्चन है उसके सामने उसके अंक लिखे गए हैं कि कौन से कितने नंबर के हैं। फिर प्रत्येक खंड को नए पृष्ठ से प्रारंभ करना है, जो भी खंड है उसको नए पृष्ठ से प्रारंभ करना है। चलो यहाँ पर क्वेश्चन देखते चलते हैं और उसका सॉल्यूशन भी पूरा बताते चलते हैं। देखो सबसे पहला यहाँ पर है खंड आ। खंड आ का उपखंड का है, ठीक है। हम उपखंड का में क्या है, यहाँ पर देखो लिखा गया है बीस क्वेश्चन है, एक एक नंबर के, मतलब बीस नंबर टोटल आएगा। अब देखो प्रश्न एक, प्रश्न एक क्या है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है। किसी उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। अब देखो वक्रता त्रिज्या आर पूछ रहा है, अगर आर निकालना है तो आर बराबर क्या होता है, आर नहीं आर, हाँ त्रिज्या पूछा है ना, आर पूछ रहा है तो फोकस दूरी दिया है, टू एफ होता है या बराबर टू आर, तो ये देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर और दो गुणे एफ का मान है दस, दस कर देंगे, दस दूनी बीस, बीस आ जाएगा, तो बीस सेंटीमीटर, ये देखो बीस सेंटीमीटर ये वाला है, इस पर हम लगा देंगे टिक, ये वाला बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों देखो जो हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन है वो क्या है, वक्रता त्रिज्या का मात्रक होता है। वक्रता त्रिज्या का मात्रक क्या होता है? देखो चार ऑप्शन है, मीटर, हाँ ये होता है मात्रक, अच्छा मिलीमीटर ये भी होता है, सेंटीमीटर ये भी होता है, अतः ये सभी वाला टिक लगा दोगे। और आपको याद होगा कि मैं आपको बताया हूं जहां पर भी ये सभी, इनमें से कोई नहीं, इनमें से ये सभी ऐसे क्वेश्चन आए, मतलब ऐसे ऑप्शन में रहे 99% केसेस में सही होते हैं। अभी तक मैंने कम से कम और भी जितने क्वेश्चन पेपर उसमें भी देखा है 10-15 क्वेश्चन में भाई लगातार सब क्वेश्चन सही हुए, एक क्वेश्चन भी ऐसा नहीं था कि जो गलत हो सकता है। अब देखो मुझे इसमें पता नहीं, लेकिन हाँ अगर देखो क्वेश्चन मैं नहीं पढ़ता हूं, ऐसे मैं बता दूंगा यही वाला 99% चांसेस है कि सही हो सकता है। चलो बताता हूं आपको। किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बन सकता है। किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब कहाँ बन सकता है? देखो उत्तल लेंस द्वारा बिल्कुल बन सकता है, उत्तल दर्पण द्वारा नहीं बन सकता, अवतल दर्पण द्वारा हाँ बन सकता है। तो ये दोनों सही है, मतलब ए और सी। तो ये देखो ए और सी यहां पर दिया गया है, ए और सी। अब देखो मुझे क्यों पता लग गया, मैं आपको बताया हूं कि कोई भी ऑप्शन जो कि सबसे हट के रहे उस पर आपको टिक लगा देना होता है। अब देखो चौथा नंबर क्वेश्चन है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है, मतलब जिससे कि मनुष्य क्या है एकदम स्पष्ट चीजें देख पाता है, तो वह होती है 25 सेंटीमीटर। ये जो होगा चौथा नंबर, ये बिल्कुल सही हो जाएगा 25 सेंटीमीटर। अब हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन, देखो पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, तो पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी परिपथ में लगे विभवांतर को स्थिर रखते हुए, किसी परिपथ में लगे विभवांतर को स्थिर रखते हुए परिपथ के प्रतिरोध को तिगुना कर दिया जाए, परिपथ के प्रतिरोध को क्या किया जाए, तीन गुना कर दिया जाए, ठीक, तो परिपथ में धारा हो जाएगी। तो परिपथ में धारा कितनी हो जाएगी? अब देखो फिर से पढ़ो क्या कह रहा है, किसी परिपथ में विभवांतर को स्थिर रखा जाए लेकिन परिपथ का जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध को क्या करें, तिगुना कर दें। अगर प्रतिरोध को तिगुना कर दोगे तो जो धारा का मान होगा वो भी तीन गुना हो जाएगा, जाहिर सी बात है। तो धारा क्या है, एक तिहाई होगा, मतलब ये जैसे तिगुना किए हो तो यहां पर तिगुना नहीं, ये एक तिहाई, एक बटे तीन हो जाएगा। तो ये देखो ये वाला इसमें सही ऑप्शन पे हम टिक लगा देंगे। अब बढ़ते हैं आगे छठवां नंबर क्वेश्चन, जो कि छठवां नंबर है कि एक विद्युत चुंबक को क्रोड बनाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ, मान लो कोई विद्युत चुंबक है उसको क्रोड बनाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ कौन सा होगा? चार ऑप्शन है, कौन सा? पीतल है, फिर है मुलायम लोहा, एल्यूमिनियम है, स्टील। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वह होगा मुलायम लोहा, ठीक, सॉफ्ट आयरन जिसकी इंग्लिश होती है, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों? सॉफ्ट आयरन, ठीक, ये बोलते हैं। और हाँ, एक नंबर के लिए आता है पेपर में, इतना ध्यान रखना। ये जितने भी क्वेश्चन है सब एक एक नंबर के लिए आपसे पेपर में पूछे जाएंगे। अब देखो हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन है, और सातवां नंबर क्वेश्चन है कि मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनता है? कार्निया पर, या फिर आयरिस पर, या फिर पुतली पर, या फिर रेटिना पर। चार ऑप्शन दिए गए हैं। मानव नेत्र जो इंसान की जो आंखें होती हैं उससे कोई वस्तु है उसका प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, तो उसका प्रतिबिंब बनता है दोस्तों रेटिना पर। ये डी वाला बिल्कुल ही सही हो जाएगा, रेटिना पर। ठीक, सातवां का हो जाएगा डी वाला, रेटिना पर बनता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे हम अपने आठवें नंबर क्वेश्चन पर। देखो आता है हमारा उपखंड खा। अब हमारा उपखंड खा क्या है? ये केमिस्ट्री का है। ये कौन सा है? केमिस्ट्री, ठीक है, उपखंड खा में। अब देखो ये है हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन, लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है। लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? लेड मतलब क्या होता है? पीबी। अब देखो यार सब में पीबी दिया गया है। अब इसका पूछा रासायनिक सूत्र बताना है, तो इसका रासायनिक सूत्र क्या होगा? लेड नाइट्रेट का होता है पीबीएनओ थ्री का ट्वाइस, ठीक, पीबीएनओ थ्री का होल ट्वाइस, ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। इस पर हम बिना रुके टिक लगा देंगे, ये हमारा बिल्कुल ही सही हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं आगे अपने नौवें नंबर क्वेश्चन पर। देखो हमारा जो नौवां नंबर क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, तो हमारा जो नौवां नंबर क्वेश्चन है वो है कि कोई विलयन लाल को नीला कर देता है, इसका पीएच मान होगा। कोई विलयन क्या है, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। अब देखो वैसे अगर देखना चाहे तो ये दस होगा, क्योंकि सबसे अलग ऑप्शन क्या लग रहा है, दस लग रहा है। अब लेकिन देखो मैं लॉजिक बताता हूं, लाल लिटमस को क्या है, नीला करेगा। अब देखो लाल को अगर कोई चीज नीला कर रहा है तो क्षार होता है, ठीक है। लाल कोई चीज है, लाल को अगर नीला कर दे रहा है तो जाहिर सी बात है कि लिटमस पेपर पर क्या डाला गया है, बेस। बेस मतलब हो गया क्षार, और क्षार जैसे साबुन आप जिससे नहाते हैं ना वो भी क्षार ही होता है, इतना ध्यान रखना, साबुन भी एक क्षार होता है, तो ये क्षार होगा। अब देखो एक जो पीएच वैल्यू होता है वो क्या होता है, जीरो से लेकर ऐसे रहता है, यहाँ पर सात और यहाँ पे चौदह। ये क्या होता है, इधर होता है अम्ल और इधर होता है क्षार। अब जब ये साबुन एक क्षार हुआ, मतलब जो लाल से नीला कर रहा है वो क्षार हुआ, तो क्षार का क्या होगा वैल्यू, सात से चौदह के बीच में। अब देखो इसमें से कौन सा सात से चौदह के बीच में है, एक है नहीं है, पांच है नहीं है, चार है नहीं है, दस है, तो बिल्कुल यही दस वाला हम लगा देंगे ठीक। इस प्रकार से ये राइट आंसर हो जाएगा। अब आते हैं अपने दसवें नंबर क्वेश्चन पर। देखो मैं जो दसवां नंबर क्वेश्चन है वो है कि धावन सोडे का रासायनिक नाम है। धावन सोडे का रासायनिक नाम पूछा जा रहा है कि धावन सोडे का रासायनिक नाम क्या होगा। अब यहाँ पर देखो आपके सामने काफी सारे ऑप्शन हैं कि धावन सोडे का रासायनिक नाम पूछा जा रहा है, तो इसका जो धावन सोडे का रासायनिक नाम हो जाएगा वो हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट होता है। सोडियम कार्बोनेट कहां पर है, ये ऑप्शन है बी वाला, बिल्कुल इस पर हम टिक लगा देंगे, ठीक है। धावन सोडे का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट, दसवें का बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। धावन सोडे का रासायनिक नाम क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट होता है। फिर आते हैं अपने ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन पर। देखो ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल में अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देती है? अब कह रहा है इसमें से कौन सी धातु है जो कि ठंडे जल में क्या करती, अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस मतलब एच जो हाइड्रोजन होता है यह गैस प्रोवाइड करती है। तो इसमें से कौन सी धातु होती है? तो इसमें से जो होता है वह होता है पोटेशियम। पोटेशियम एक ऐसी धातु है जो कि क्या ठंडे जल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देती है। तो ये वाला हम बिल्कुल ही इस पे लगा देंगे। पोटेशियम का सिंबल क्या होता है? के होता है। इतना तो आपको पता ही होगा, नहीं पता होगा तो मैं आपको बता ही दिया हूँ। अब आता है हमारा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु ऊष्मा की कुचालक है? इसमें से कौन सी धातु है जो कि ऊष्मा की कुचालक होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है पारा, दूसरा है सोडियम, तीसरा है सीसा, फिर है लोहा। तो इसमें से कुचालक पूछा, कुचालक मतलब जो अच्छा चालक नहीं होता है, सुचालक नहीं, यहाँ पर कुचालक पूछा है। तो जो सीसा होता है वह बिल्कुल ही कुचालक होती है, क्योंकि सीसा को तुरंत मारो फूट जाती है, ठीक है। अब ये हो गया। अब बढ़ते हैं आगे अपने तेरह नंबर क्वेश्चन पर। देखो हमारा जो तेरहवां नंबर क्वेश्चन है वह है कि कार्बन परमाणु की संयोजकता है। कार्बन परमाणु की संयोजकता पूछा जा रहा है। कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? चार होती है। इसको तो आपको रटा रहना चाहिए कि हाँ कार्बन की संयोजकता अगर कोई भी आपसे पूछ ले तो डायरेक्ट बता दो कि भाई हाँ चार होती है। अब आता है उसके बाद उपखंड गा। उपखंड गा आ जाता है। और उससे पहले बता दूं आप लोग प्लीज दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दिया करो, क्योंकि इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है, इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए जाते हैं, तो प्लीज वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दिया करो। अभी ही आप देख रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। अब देखते हैं अपने हम उपखंड गा में। उपखंड जो गा है हमारा वह है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? कार्बन डाइऑक्साइड और जल, या फिर क्लोरोफिल, या फिर सूर्य का प्रकाश, या फिर उपयुक्त सभी। अब देखो फिर एक ऐसा ऑप्शन आ गया और इसमें हो जाएगा उपयुक्त सभी। मैं आपको बताया हूं ना भाई, मेरे ट्रिक एकदम काम करती। अभी तक जितने क्वेश्चन दिखे हैं सब में ट्रिक काम किया, और ये ट्रिक मैं एक महीने पहले ही बता दिया हूं। चैनल पर जाकर देख सकते हो, प्लेलिस्ट में भी ऐसे बहुत सारी ट्रिक है जिसके आप यूज करके बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। देखो स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है, तो भाई देखो कार्बन डाइऑक्साइड मतलब CO2 तो है ही, जल भी है, सूर्य का प्रकाश भी है, क्लोरोफिल भी है। तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक ये सभी हो जाएंगे, उपयुक्त सभी। इस पर हम लगा देंगे टिक। अब आता हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन। देखो पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, जठर रस, जठर ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। जठर ग्रंथियां कहां पे उपस्थित होती हैं? तो जठर ग्रंथियां अमाशय में उपस्थित होती हैं। पंद्रहवें का सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, अमाशय में। जठर ग्रंथियां कहां पर उपस्थित होती हैं? अमाशय में उपस्थित होती हैं।
ये वाला। अब आते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पर। देखो जो हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन है वह है पौधों में जल का परिवहन होता है। पौधों में जल का परिवहन होता है, कैसे होता है? फ्लोएम द्वारा होता है या फिर जाइलम। इसके चलो मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ। ये जो पौधों में जल और भोजन का जो परिवहन, अब देखो अगर आपसे जल का पूछा जाए, इसका ट्रिक याद कर लो आप, हमेशा याद रहेगा आपको जीवन भर में। जल का पूछा जाए, जल का परिवहन, तो स्टार्टिंग में देखो जा आ रहा है, ठीक है, जा आ रहा है मतलब ये जो जाइलम है ये हो जाएगा जाइलम, ठीक। जाइलम से क्या होता है? जल का परिवहन होता है। और एक आता है भोजन, भोजन मतलब क्या होता है? फूड। फूड आ गया, फूड में देखो स्टार्टिंग में यफ आया, यफ से क्या हो जाएगा? फ्लोएम, ये जो लिखा है फ्लोएम, देखो फ्लोएम, ये आप ट्रिक याद कर लेना, हमेशा याद रहेगा। अब इसमें देखो क्या पूछा जा रहा है, पौधों में जल का परिवहन, जल का परिवहन जाइलम द्वारा होता है। ये देखो जल का परिवहन जाइलम द्वारा, तो ये हम टिक लगा देंगे बी वाला, जाइलम द्वारा होता है। पौधों में जल का परिवहन क्या होता है? जाइलम द्वारा होता है। ऐसे याद करना, देखो ऐसे याद करोगे ना तो हमेशा आपके दिमाग में बैठा रहेगा ये सब चीजें। अब आता है अपना सत्रह नंबर क्वेश्चन, पित्त का संश्लेषण होता है। पित्त का संश्लेषण होता है कहाँ होता है? पित्ताशय में या फिर यकृत में या फिर अग्न्याशय में या फिर अमाशय में। तो बताओ कहाँ पे होता है? तो पित्त का संश्लेषण होता है दोस्तों यकृत में होता है। ये बी वाला बिल्कुल ही सही हो जाएगा, पित्त का संश्लेषण यकृत में होता है। अब बढ़ते अपने आगे, जो हमारा अठारह नंबर क्वेश्चन है वो देखते हैं क्या है। तो दोस्तों देखो हमारा अठारहवां नंबर क्वेश्चन है कि सामान्य मनुष्य में, सामान्य जो मनुष्य होता है उसमें मस्तिष्क का भार, मस्तिष्क जो ह्यूमन ब्रेन होता है, ह्यूमन ब्रेन, ह्यूमन ब्रेन का जो भार होता है, इसका जो वेट होता है वह कितना होता है, ये पूछा जा रहा है। तो इसका वेट होता है दोस्तों, यहाँ पर देखो एक है एक हजार से ग्यारह सौ, नौ सौ, इतना इतना, ये जो है तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम, ये लगभग होता है तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम के बीच में होता है। ये याद किए रहना है, सब काफी ज्यादा महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं जो कि पेपर में भाई हर बार रिपीट होते हैं, तो एकदम अच्छे से तैयार करके जाना। देखो जो हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन है वह है डीएनए के दोनों तंतुओं को आपस में जोड़ते हैं। डीएनए जो होता है उसके दोनों तंतुओं के आपस में क्या जोड़ता है? हाइड्रोजन बंध जोड़ते हैं या फिर पेप्टाइड बंध या फिर आयनिक बंध या सहसंयोजी बंध। तो डीएनए के दोनों तंतुओं को आपस में जोड़ते हैं, वो क्या होते हैं? वो जोड़ते हैं हाइड्रोजन बंध। तो ये ए वाला बिल्कुल ही सही हम लगा देंगे, ठीक है। हाइड्रोजन बंध जो होते हैं वो जोड़ते हैं डीएनए को दोनों तंतुओं को आपस में। उसके बाद हमारा आता है बीसवां नंबर क्वेश्चन, और बीसवां और सबसे लास्ट एमसीक्यू प्रश्न आता है बहुविकल्पी का, वो है मेंडल ने अपना प्रयोग निम्न में से किस पौधे पर किया? मेंडल ने अपना प्रयोग निम्न में से किस पौधे पर किया? टमाटर पे किया था या फिर मटर पे या फिर बैगन पे या फिर सरसों पे? तो मेंडल ने अपना प्रयोग, देखो ये सबको पता होना चाहिए कि जो मटर होती उसी पर किया गया था, इस पर हम बिल्कुल ही टिक लगा देंगे।
मेंडल ने अपना प्रयोग किस पे किया था? मटर पे। तो देखो ये दोस्तों क्या थे आपके 20 बहुविकल्पी प्रश्न, 20 एमसीक्यू, जो कि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थे और ये पूरे के पूरे 20 नंबर के थे, 20 मार्क के। ठीक, अब आते हैं हम खंड बा पर बढ़ते हैं। खंड बा क्या है, आपको नेक्स्ट पेज से स्टार्ट करना है। इसके जो उपखंड है डाल देना हेडिंग वगैरह। इसमें हम बताते चलते हैं कौन कौन सा क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है, दूर दृष्टि दोष किसे कहते हैं, यह किन कारण से होता है, व्याख्या करनी है, और ये 4 नंबर के लिए आएगा। दूर दृष्टि आपको पता है, दूर दृष्टि दोष एक ऐसा दृष्टि दोष होता है जिसमें दूर की वस्तुएं हमें स्पष्ट दिखाई देती हैं और नजदीक की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं, उसे दूर दृष्टि दोष कहते हैं। इसको अच्छे से तैयार कर लेना। दूसरा क्वेश्चन जो आपको तैयार करना है वो ये है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या के बीच सूत्र का निगमन करें। जो होता है ना, इसका सूत्र यफ बराबर नहीं आर, यफ बराबर आर बटे दो, ये जो होता है ये चीज आपको करना है, इसका निगमन करना है। फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखना है। प्रकाश का परावर्तन का नियम क्या होता है, और 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण के सामने 5 सेंटीमीटर दूरी पर, और दूसरा क्या है इसी क्वेश्चन है, 15 सेंटीमीटर दूरी पर कोई वस्तु रखने पर प्रत्येक स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ और कैसे बनेगा ज्ञात करना है। और ये भी देखो 4 नंबर के लिए, ये, ये क्वेश्चन क्या है, 4 नंबर के लिए है 3 क्वेश्चन। अब इसके बाद जो आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, वो है हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन, जो कि लॉन्ग आंसर है। लॉन्ग आंसर क्या है, 6 नंबर के लिए। विद्युत धारा के चुंबकीय पदार्थ से आप क्या समझते हैं? एक लंबे सीधे धारावाही चालक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किन किन बातों पर निर्भर करती है? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के नियम लिखना है, जो कि 6 नंबर के लिए पूछा जाता है। अब देखो अथवा में करके है, अथवा में क्या है करके, अथवा में करके क्वेश्चन है कि निम्नलिखित मतलब नामांकित चित्र की सहायता से फ्लेमिंग का वामहस्त का नियम लिखिए, ये भी 6 नंबर के लिए है। अब देखो चाहे ये वाला क्वेश्चन कर डालो चाहे ये वाला क्वेश्चन कर डालो, आपको मिलेगा कितना नंबर, 6 नंबर मिलेगा। तो इन दोनों में से कोई भी एक क्वेश्चन कर सकते हो। देखो हमारा आता उपखंड खा। अभी देखो उपखंड खा क्या है, इसमें है आपका बायोलॉजी से क्वेश्चन, इसमें बायोलॉजी से सारे क्वेश्चन है जो कि चार चार नंबर के लिए हैं। देखो यहाँ पर पांचवा नंबर क्वेश्चन है, ऑक्सी तथा अनॉक्सी श्वसन में विभेद कीजिए। ऑक्सी और अनॉक्सी श्वसन में दोस्तों विभेद करना है, जो कि 4 नंबर के लिए है। फिर है छठवां नंबर, कायिक प्रवर्धन क्या है। कायिक प्रवर्धन क्या है, उदाहरण सहित आपको वर्णन करना है। ये भी दोस्तों 4 नंबर के लिए पूछा जाता है। फिर दोस्तों देखो छठवां नंबर क्वेश्चन, ग्रीन हाउस प्रभाव पर टिप्पणी लिखना है। ग्रीन हाउस प्रभाव पर टिप्पणी लिखना है, ये भी 4 नंबर के लिए है। अब एक आता है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, जो लॉन्ग है वो क्या है, आठवां नंबर।
मनुष्य के नर जनन तंत्र का वर्णन करना है, चित्र सहित वर्णन करना है, और ये क्या है, छह नंबर के लिए आएगा। तीन नंबर वर्णन करने का, तीन नंबर चित्र बनाने का, ठीक। अब देखो अथवा में करके है, अगर आप ये वाला नहीं कर पाते हो तो ये वाला आता है, मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाकर अमाशय तथा क्षुद्रांत में होने वाली पाचन क्रिया का वर्णन करें, ये भी छह नंबर के लिए। इन दोनों में से कोई सा भी एक करना है, आपको छह नंबर मिलेगा ही मिलेगा। तो कोई भी जो भी आपको सरला लग रहा हो आप कर सकते हो अच्छे से। और हाँ, ध्यान रखना, बायोलॉजी में फिगर बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो एक फिगर तीन से नंबर का आता ही आता है। तो फिगर तीन चार फिगर होते हैं, उनको अच्छे से तैयार करके आप लोग चले जाना और पेपर में कर आना बहुत तगड़े तरीके से। अब आता है उपखंड गा। उपखंड गा क्या है देखते हैं, इसमें उपखंड गा में क्या क्या चीजें हैं। तो उपखंड जो गा है वह है उपखंड गा आपका केमिस्ट्री से, ठीक है, केमिस्ट्री से था। केमिस्ट्री से क्या है आपका नौवां नंबर, धा नौवां पहला है धावन सोडा बनाने की विधि एवं दो उपयोग लिखना है, दो नंबर के लिए आएगा। फिर है प्रतिस्थापन अभिक्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ये भी दो नंबर के लिए। टोटल चार नंबर के लिए आपसे बोर्ड एग्जाम में आएगा। देन उसके बाद हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन, दसवां नंबर क्वेश्चन है कि संक्षारण किसे कहते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, संक्षारण किसे कहते हैं। धातुओं की संक्षारण रोकने की दो विधियां लिखनी है और इसी का दूसरा है विकृत गंधिता किसे कहते हैं। अब ध्यान रखना, इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे कि क्या भैया हम इन दोनों में से कोई एक कर, नहीं, ये ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी सब करने हैं। इसमें अथवा जहां पर अथवा लिखा रहे सिर्फ वही क्वेश्चन आपको अथवा में करना होता है। अब इसके बाद आता है हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन। देखो हमारे दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है। इन पर क्या करना है, टिप्पणी लिखना है। सबसे फर्स्ट है कार्बनिक यौगिकों में प्रतिस्थापन अभिक्रिया, कुल मिला के ये जो प्रतिस्थापन अभिक्रिया है इसी का लिखना है, परिभाषा वगैरह। फिर है सूचक, सूचक मतलब इंडिकेटर्स। फिर है हमारा तीसरा समजातीय श्रेणी। ये सब जो टॉपिक है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो इनको करना है। इसी के बाद अथवा में देखो ये आएगा छह नंबर के लिए, मतलब ये दो नंबर, ये दो नंबर, ये दो नंबर। अब इसी के एक अथवा करके है धातुओं की सक्रियता श्रेणी क्या है, हाइड्रोजन से अधिक सक्रिय एवं दूसरा कम सक्रिय, ऐसे एक एक धातु का नाम लिखना है, ये भी आता है छह नंबर के लिए। तो देखो इन दोनों में से कोई भी एक कर लेना, छह नंबर के लिए आएगा पेपर में, कोई भी एक आप कर सकते हो। बाकी हाँ ये पेपर अच्छे से तैयार करके जाना। और आपको बताओ दोस्तों पूरा यूपी में क्या होता है, छह से सात सेट आते हैं। अब जिसका सेट वन है ये, ठीक है, अब ये हो सकता है किसी जिले में आए किसी में ना आए, ऐसे ही करके पूरे प्लेलिस्ट में जितने मैं बनाया हूं सेट उनको पढ़कर जाओगे तो पूरे प्रश्न उन्हीं में से आएंगे। तो प्लेलिस्ट पर जाना, साइंस की एक अलग सी होगी उस पर जाना, जितने क्वेश्चन पेपर आपको पढ़ाया हूं उतने क्वेश्चन पेपर अच्छे से तैयार करके चले जाना, उन्हीं में से आपको क्वेश्चन मिलेंगे। बाकी बताओ दोस्तों, आप लोग इंस्टाग्राम पर भी मुझे मैसेज कर सकते हो अगर आपको कहीं भी किसी प्रकार की दिक्कत आ रही हो। Piyush Maurya एक हज़ार एक यूजर आईडी है, आप कर लेना। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं हम आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।